बुवाई का समय बिलकुन नजदी का अगया है कुछ शेत्रों में बुवाई शिरू भी हो चुकी है राजगर जिले में अदिपतर शेत्रों में सोयवीन की बुवाई होती है वीदियों के बारे में किसानों से जानते हैं मैं से इसलिए तो अच्छा यह पैडा वर रोती है और नुपसान होता है, इसलिए वो बीच पूरा उबनी पाता है अपना. पूरा के रहने वाला मांगिलाल दांगी हूँ और मैं बहुत ही कर रहा हूँ, बेल सामन से कर रहा हूँ, आमेशा के लिए बेल सामन से कहती करता हूँ, फैंक के कभी भी भी अपनी बहुता हूँ, वो फैंक में नुकसान है, और बेल सामन की जो पेदावारी होती है, वो मेरा नाम ये कन्या लाल देंगे में ब्यारा करेंके निवसी हूं मैं नाई और बेल से सोविन बोता हूं क्योंकि इसका कारण फेक के यूनाई बोता हूं क्योंकि फेक बामें हमें नीनबा की और कुल्पी की परसानी होती है इस प्रकार से हम और के ही बोते हैं क्योंकि कुल्पी निकल जाती है कभी पाने जो कम गिरता है ना तो हम निम भी लेते हैं, यसे दवाई ने देनी परते हैं, और दवाई की बच्छत हो चाती है, जो जादा पाने की वर्षा होती है, तो फिर दवाई की छिड़काव कर देते हैं, जो हम बीच फेक के बहता है ने तो 35 किलो के एरे मेरे स्वयविन एक बिगा में आती है, और तो पत्चीस किलो के हिसाब से बहते हैं तो उसे हमें बीच की भी बचत होती है वही पोदा में फल आवे अगर जो बन फेक के बहुत ज्यादा सांगनी सोय बिन वहादा अगर जड़ से जड़ मिली तो ज्यादा जड़ नहीं कर पागी और वह पल्या कम लेगी बात एगी दे हृँ में उस्त जड़े करती हैं वह थो हृँ जड़े यृप वापस में आगर जड़ से जड़ मिलगी तो पल कम लेती और जो सुय में निकलता है तो वहाटा जड़े निमल फ्रम ज्यादत लेती हैं तो आजैंहें लिटेति लृव चलहे पादा अगैश्मує में पंचान स सकता है एक्सेस दोरा इस प्रद्धिती का उप्योग किसानों को करवाया जाना है जिससे उनको लाब में और अधिक वर्द्धी हो आईये जानते हैं बीविएफ मशीन के बारे में विशेच अगोगी क्या राए है राम राम किशान भाई हो मेरा नाम जितेन सिंग राजपूत जो की बेगत यहां से दो जाराद से हम नहीं काम कर दे हैं आज मैं किशान भाईयों को बताना चाहरा हूं कि खरीब फशलाओं की बॉनी चल लिए जिसमें हमने बीविएफ मशीन के दवारा कुछ किशानों को पिछले बार भी हमने बॉनी कर वाई थी जिनके काफी अच्छे रजल्ट रहे थे इस वाद ही हम उनकी बॉनी करा रहे हैं और जो सक्सेश किशान है वो तो यह करी रहे हैं साथ ही मैं उनके चाहरों को भी सला दूंगा जो बीविएफ से बॉनी में कर रहे हैं वो बीविएफ के द तो आपो आपता राग्वारा कुछ खियतों मैं अजा रहा है कि हम कुछ खेटों पर रष्य करें श्के में काम कैसे करती हैं असल में हम देख रहे हैंकि यह हमारे जो आइसी यह अनुशनदान तो आज हम जो बीवेफ कर वाई देख सकते हैं कि इसमें जे कुछ फाल लगे हुए है जे असल में इनका काम होता है कि नालियां बनाना इसमें जाना पर फ़र काम करता है बाकी सभी अपने जो सीडिल होती है जो किशान बाई अपने से डिल से मोटे हैं सहन मोई है अंतर इसमें आता है कि फर नालियां बनाते आते हैं और खेत में स्वेवीं कोब यह समझे नालियां दोनों साइट उधर भी और इस साइड ही फर दोनों साइड रहते हैं जिससे नालियां बनती है तो खेत में जब पानी की अधिकता होती है बसाथ अधिक होती है तो इन नालियों के द्वारा पानी के से बाहर निकल जाता है और शोयावीन को अमारे गलने से बचाता है साथी जहां कम बर्शाथ होती है कम बसा होने के समय म जो सोयावीन की पाने की पूर्ती गड़ता है यह विसे संतर के कारण हमाई सोयावीन इसके द्वारा काफी सक्से होई है और अच्छे पढ़नाम किशानों ने लिए किशान भाईों जब देख रहे हैं कि हमारे इस खेत में नालिया जो बंते जारी वीविएफ की वो इस पिक जाने अपने आत्मा ब्लॉक टेक्निकल मैनेजर से कि उनका वीविएफ के बारे में क्या सोच है कि ईसके वरे में हमारे किसान वाईओं को कुछ साइशन देना चाहे तो इसके बारे मताएं जैसाे मुसम को देख stuff अधिक बर्शा भी हो रहा है और मोई और किसान वाईओं के लिए बीविव 723 बहुत फायदा मंद है बीविए मसीन से जो किसान बोनी कर रहा है उसको कहते हैं अगर कम बर्शा होती है तो भी उसको फायदा है अगर आदिक बर्शा होती है तो बहुति पंदे बारिस कम होती है तो ऊसमे 50 वादी घर आधा हुआ पानी है वो सी मैं पर पानी मिलना चाहिए वो पर्यापत पानी मिल जाता है बीबेब मसील किसानों के लिए बहुत लापकारी है और किसानों से मैं यही कहूंगा कि बीबेब मसील बहुत अच्छी है पीडी सक्सेना ग्रामिन के सिर्ष तान दिकारी है बीबेब मसील का यहाँ और इसमें कूंड बन थी कूंड के जरिये पानी का अगर ज्यादा एकसेज वाटर अगर खित में होता है तो उस कूंड के जरिये आप निकाल दी किसानों को यही बता रहे हैं कि इस कूंड के जरिये एकसेज वाटर में आपकी फसल घलेगी नी और पानी को आप निकाल दीजे और अगर बारिश का मोसम ज्यादा कम बारिश में भी आपन सोयाविन की जो भी फसलें लेंगे खरीब की वह बहुत बढ़िया इसमें आईग अब अब सुरी का प्रकार सब प्रयाप्त मिलेगा पानी आपने पूंड के जरिये रोक लिया है रोकने से क्या होगा कि पानी अगर बारिश नहीं होती 15-20 तक तो उस पानी पूंड के जरिये रुके हुए से अपनी फसल बहुत बढ़िया पुम पर फसल हो यह मैथर बहु के और कुंभ बनने से किसानों और मैर पर भी जाई होने से यह मैथर बहुत है अच्छा पसंड किया कुए नहीं के लिए बहुत बढ़िया है मशिन के लिए आज आए है हमारे किसान में बहुत पाहयी तुए इसको यहा भ Algowni उसी मरसिन से की जाए झाल झाल